ऑफ business activities की बात अगर की जाए, किस किस तरीके की व्यापारिक गतिविधियां हो सकती है, तो अगर राहुल की कहानी हम देखें तो यहां पर तीन तरीके की व्यापारिक गतिविधियां हो सकती हैं। या ये एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं, या सीधा व्यापार कर सकते हैं, सीधा बिजनेस कर सकते हैं। एक होता है प्रोडक्ट बिजनेस, एक है सर्विस, एक है हाइब्रिड बिजनेस। तो प्रोडक्ट, सर्विस और हाइब्रिड में क्या अंतर है और क्या होते हैं ये? प्रोडक्ट बिजनेस ये होता है जहां पर यहां पर एक बेचने वाला है जिसे हम सेलर कहते हैं, यहां पर एक खरीदने वाला है जिसे हम बायर कहते हैं। इनके बीच में सामान का आदान प्रदान होता है और यहां पर पैसे का आदान प्रदान होता है। मतलब ये इनको बेचेंगे तो ये इनको पैसे देंगे, राइट। लेकिन वो सामान का आदान प्रदान होता है, या ये कहें कि वो प्रोडक्ट का आदान प्रदान होता है जिसको आप छू सकते हैं, टेंजिबल है, जिसको आप हाथों से छू सकते हैं। तो जो चीज हाथों से छुई जा सकती है, जिसका आदान प्रदान हो रहा है, जिसके आप कहें एवज में पैसे आपको मिलेंगे और किसी को आप सामान देंगे तो मनी का ट्रांजैक्शन होगा, पैसे का ट्रांजैक्शन होगा, ऐसे व्यापार को हम प्रोडक्ट बेस्ड व्यापार कहते हैं या साधन युक्त व्यापार कहते हैं। तो ये है जैसे वो स्पोर्ट्स शॉप अगर खोल ले, एक ऐसी शॉप जिसे वो राहुल स्पोर्ट्स सेंटर कह सकते हैं, यहाँ पर हर चीज़ का सामान रखा हुआ है, बैडमिंटन का भी, क्रिकेट का भी, तमाम तरीके के सामान रखे हुए, लोग आएंगे यहाँ पर खरीद के ले जाएंगे। दूसरे तरीके का बिजनेस है जहां पर एक बिजनेस सेलर और बायर, यहां पर भी सेलर और बायर होता है, लेकिन जो सेलर है वो बायर को, मतलब जो बेचने वाला है वो खरीदने वाले को मदद करता है किसी काम को पूरा करने के लिए। जैसे मान लीजिए क्रिकेटर बनना चाहते हैं कोई साहब, या कोई साहब अपने बच्चे को क्रिकेटर बनाना चाहते हैं, तो वो इनके पास जाएंगे, वो इन्हें टेक्निक सिखाएंगे, तकनीक सिखाएंगे कि बल्ले को कैसे मारना है, अगर लेग पे आए तो बॉल कैसे मारनी है, ऑफ पे आए या अगर टक पे आए तो कैसे मारना है, कभी कोई बाउंसर दे दे तो कैसे उसको खेलना है, वो सारी चीज़ें इसको इनको सिखाई जाएगी। या अगर ये बॉलर बनना चाहते हैं तो बॉलिंग में कैसे स्पिन कराई जाती है, कैसे स्विंग कराई जाती है, कैसे रिवर्स स्विंग कराई जाती है, ये सब इनको सिखाया जाएगा। यानी भी यहाँ पर कोई प्रोडक्ट का आदान प्रदान नहीं हो रहा है, कोई ये सामान नहीं दे रहे इनको, कोई चीज़ ऐसी नहीं दे रहे जिसको छुआ जा सके, बल्कि ऐसी एडवाइस दे रहे हैं, कंसल्टेंसी दे रहे हैं या अपनी राय दे रहे हैं, क्योंकि ये इस मामले में वैसे ही इन्होंने भी सीखा है ना कहीं से, इन्होंने भी पैसे खर्च किए हैं, तो ये इनको ज्ञान दे रहे हैं और इस ज्ञान का पैसा है, इस प्रशिक्षण का पैसा है, तो अब ये सर्विसेज दे रहे हैं।
सर्विसेज दे रहे हैं, सेवाएं दे रहे हैं। एक होता है हाइब्रिड बिजनेस। अभी हमने देखा दो तरीके की चीजें, एक तो प्रोडक्ट बेस्ड था, मतलब वो दुकान खोल लें, और एक है सर्विस बेस्ड कि हाँ प्रशिक्षण दें। तो बिजनेस जिसमें दोनों ही चीज होती है कि आप सामान भी बेच रहे हैं, साथ में आप सेवाएं भी दे रहे हैं। जैसे राहुल अगर एक स्पोर्ट्स एकेडमी खोल रहे हैं, ये स्पोर्ट्स एकेडमी है और यहां पर एक दुकान भी खोल लें और यहां पर उनके पास ग्राउंड है, यहां पर जो बच्चे आते हैं उनको ये सिखाते भी हैं और यहीं से इनको सामान भी मिल जाता है, ये यहीं से खरीद लेते हैं। तो ये एक तरीके का हाइब्रिड बिजनेस ये कर रहे हैं, राइट। जैसे आप किसी रेस्टोरेंट में अगर जाएंगे तो फूड, खाना जो आप खाते हैं, जैसे आप यहां बैठे है ना, टेबल पर बैठ गए तो आपके पास खाना आएगा, फूड आएगा। तो फूड जो आ रहा है वो तो आपका टेंजिबल है, इसको छू सकते हैं, तो ये आपका प्रोडक्ट में आ गया। लेकिन जो बैरा है, जो आपकी सर्विस कर रहा है, ला रहा है, ले जा रहा है, ये आपको सर्विस दे रहा है, हॉस्पिटैलिटी कर रहा है आपकी, केटरिंग कर रहा है आपकी। तो एक तरीके से ये जो है सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है। तो यहां पर प्रोडक्ट भी है, सर्विसेज भी है। चलिए साहब सवाल जवाब देखे जाए।